CBSE Worldz में आपका स्वागत है। तो हम पढ़ रहे थे class 10 science का एट्थ चैप्टर, जिसका नाम है how do organisms reproduce. Asexual mode of reproduction हमारा चल रहा था। दो मोड्स हमने डिस्कस कर लिए थे। इस वीडियो में हम 8.2.3 Regeneration ये मोड डिस्कस करेंगे। Many fully differentiated organisms. Fully differentiated organisms का मतलब ऐसे ऑर्गेनिजम्स जिनके जो बॉडी के पार्ट्स हैं वो अलग-अलग हैं, यानी उनके अलग-अलग टाइप के ऑर्गन्स हैं जिनके अपने अलग-अलग फंक्शंस हैं। इसका मतलब ये हुआ कि ऐसे ऑर्गेनिजम्स की हम बात कर रहे हैं जो सिंगल टाइप ऑफ सेल से नहीं बने हुए हैं, बल्कि अलग-अलग टाइप के सेल से मिलके बने हुए हैं। तो बहुत से फुली डिफरेंशिएटेड ऑर्गेनिजम्स क्या है, have the ability to give rise to new individual organism from their body parts. इनके अंदर ये काबिलियत होती है, ये एबिलिटी होती है कि वो नए इंडिविजुअल ऑर्गेनिजम्स बना सकें, प्रोड्यूस कर सकें अपनी बॉडी के पार्ट से। मतलब यह है कि कोई भी इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म अगर किसी तरीके से वो कट जाता है या वो टूट जाता है बहुत सारे पीसेस में, बहुत सारे टुकड़ों में, या तो वो कट गया या फिर वो टूट के कई हिस्सों में हो गया, तो मैनी ऑफ these pieces, यानी बहुत से ऐसे इसके पीस होंगे जो कि ग्रो हो जाएंगे इनटू सेपरेट इंडिविजुअल्स। यानी एक ऑर्गेनिज्म है इस तरह से, यहाँ से मान लो ऐसे कट गया, यहाँ से ऐसे कट गया, तीन हिस्सों में हो गया, तो हर हिस्से अपने आप ये ग्रो हो जाएंगे। एग्जाम्पल की बात कर लेते हैं तो जो सिंपल एनिमल्स होते हैं जैसे हाइड्रा हो गया और प्लानेरिया हो गया, इनको अगर हम कई पीसेस में कट कर दें, इनके कई टुकड़े कर दें, तो हर पीस क्या हो जाएगा, ग्रो होकर वो एक कंप्लीट ऑर्गेनिजम्स बन जाएगा। तो यहाँ पर देखो बेसिकली दो एग्जाम्पल आपको याद रखना है, एक हाइड्रा का, एक प्लानेरिया का। तो हाइड्रा में देखो एक तो Regeneration भी होता है, अभी आगे हम देखेंगे इसके अंदर Budding भी होती है, ठीक है। तो ये दोनों का एग्जाम्पल है, Regeneration का भी, Budding का भी। अब यहाँ पर फिगर आप देख सकते हो regeneration in planaria. Planaria के अंदर Regeneration कैसे होता है, ये इसका ये पूरा एक ऑर्गेनिज्म है। अब ये डिफरेंट टाइप ऑफ सेल से मिलके बना है, इसके अलग-अलग बॉडी के पार्ट्स हैं। जैसे ये बात करें तो ये इसका हेड वाला पोर्शन हो गया, यहाँ आप दो ठो आईज देख सकते हो, साइड में ऐसे यहाँ पर ब्रेन होता है, और ये वाला हिस्सा इसका मिडिल पोर्शन हो गया। ये ऐसे देख रहे हो जो निकला हुआ है पाइप टाइप का, ये इसका माउथ होता है, और ये नीचे वाला टेल वाला हिस्सा है, ठीक है। तो इसको क्या किया गया, सिंपली ऐसे कट कर दिया गया यहाँ से और यहाँ से, ऐसे देख सकते हो। तो हर जो पार्ट है वो ग्रो होके पूरा एक कंप्लीट ऑर्गेनिज्म बन जाएगा। जैसे ये हेड वाला पोर्शन था, ये ग्रो होके मिडिल वाला और टेल वाला पोर्शन आ जाएगा। इसी तरह जो मिडिल वाला पोर्शन है ये ऊपर ग्रो होके हेड बना लेगा, नीचे टेल बना लेगा। टेल वाला पोर्शन ग्रो होके मिडिल वाला और हेड वाला पार्ट बना लेगा। और इस तरह से देख सकते हो एक ऑर्गेनिज्म जिसको हमने तीन हिस्से में कट किया वो तीन कंप्लीट ऑर्गेनिज्म बन गया। अब आप कहोगे फ्रेगमेंटेशन और Regeneration में फिर डिफरेंस क्या हुआ? डिफरेंस है। पहला डिफरेंस ये है कि फ्रेगमेंटेशन में एक organism cell by cell divide होता है, जैसे ये एक ऑर्गेनिज्म है, यहाँ पर ऐसे तीन सेल से बना हुआ है, तो सारे सेल अपना निकल के अलग हो जाएंगे जब वो मैच्योर हो जाएगा ऑटोमेटिकली। स्पायरोगायरा का अगर हम एग्जाम्पल लें, और फिर वो जो अलग-अलग सेल हैं वो कॉपी करते हुए पूरा अपना ऑर्गेनिज्म कंप्लीट बना लेंगे। Regeneration में क्या है, सेल बाय सेल नहीं डिवाइड कर रहे हैं, बल्कि उस पूरे ऑर्गेनिज्म को कट करके डिवाइड कर रहे हैं। हो सकता है एक पार्ट में बहुत सारे सेल हो। तो Regeneration में basically cell by cell division नहीं होता, बल्कि बॉडी के पार्ट्स को ही हम अलग करते हैं। दूसरा डिफरेंस ये है कि फ्रेगमेंटेशन में क्या होता है, जो भी सेल अलग हुआ है, जैसे ये है, तो ये जस्ट कॉपी ले लेगा और इस तरह से बना लेगा, वापस से ये पूरा कंप्लीट हो जाएगा। लेकिन Regeneration में ऐसा नहीं है। जैसे मान लो इसी को हमने तीन हिस्से में कट किया और हेड वाला पोर्शन है, तो जो पोर्शन अवेलेबल है अगर इसी का कॉपी लेगा तो क्या बनाएगा। जैसे ये हेड वाला पोर्शन है, अब इसका कॉपी लेगा तो हेड ही बनेगा, मिडिल में भी और टेल वाले साइड में भी हेड बनेगा, तो ऐसे ऐसे इसके हेड बन जाएगा। लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं हो रहा है, हेड से बाकी के पार्ट्स ग्रो हो रहे हैं जो कि पहले उसके पास थे। जैसे हेड था तो यहाँ पर जस्ट हेड की कॉपी नहीं ली जा रही है, बल्कि मिडिल वाला पोर्शन बनना है, फिर टेल बननी है। इसी तरह हमारे पास ये मिडिल वाला पोर्शन था, तो ऐसा नहीं कि इसकी कॉपी लेकर ऊपर भी मिडिल वाला पोर्शन और नीचे भी मिडिल पोर्शन आ गया, बल्कि ग्रो होके ऊपर हेड बना दिया और नीचे टेल बना दिया। इसी तरह ये वाला हिस्सा भी ले सकते हैं, ये टेल था। अब इस टेल के अंदर कोई आइज नहीं थी, कोई ब्रेन नहीं था, कोई माउथ नहीं था, लेकिन ये ग्रो करके मिडिल वाला पोर्शन बनाए जहां पर माउथ है, हेड वाला पोर्शन बनाए जहां पर आइज और ब्रेन है। ठीक है, तो ये दोनों में डिफरेंस है। तो जब किसी ऑर्गेनिज्म को हम कई पीसेस में कट करते हैं और हर पीस ग्रो होके एक कंप्लीट ऑर्गेनिज्म बना लेता है, इसी को हम Regeneration कहते हैं। अब इसमें आगे एक और चीज़ हम समझते हैं कि जैसे मान लो ये हमारे पास हेड वाला हिस्सा है, प्लानेरिया का हमने तीन टुकड़े किए, हेड वाला हिस्सा हमने उठा लिया, तो ये क्या करेगा, ग्रो होके मिडिल वाला पोर्शन बना लेगा, यहाँ इसका ऐसे माउथ होगा और ये टेल बना लेगा। अब आप कहोगे कि हमारे पास जो अवेलेबल था वो तो हेड ही था, अगर जस्ट कॉपी लेना होता तो समझ में आता था कि यहाँ पर हेड से रिलेटेड इंफॉर्मेशन है, कॉपी लेके मिडिल में भी हेड आ गया और टेल साइड में भी हेड आ गया। लेकिन हेड से मिडिल वाला पोर्शन बनना है जो कि हेड से बिल्कुल अलग है और टेल वाला पोर्शन बनना है जो कि बिल्कुल अलग है। हेड के अंदर तो ऐसा कोई इंफॉर्मेशन नहीं थी। इसका मतलब कुछ ऐसे सेल होंगे जिनके पास पूरी इंफॉर्मेशन होगी उस ऑर्गेनिज्म से रिलेटेड, जिसे हम स्पेशलाइज्ड सेल कह सकते हैं। यानी ऐसे स्पेशल सेल जिनके पास पूरे ऑर्गेनिज्म के स्ट्रक्चर से रिलेटेड इंफॉर्मेशन होगी कि हाँ मिडिल पार्ट कैसे बनेगा, माउथ कैसे बनेगा, टेल कैसे बनेगी, हेड कैसे बनेगा, आईज कैसे, और सिर्फ बनेगा ही नहीं, कौन सी चीज़ कहाँ लगेगी, इससे रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन उस स्पेशल सेल में होगी। और वो स्पेशल सेल बॉडी के हर जगह प्रेजेंट होंगे, यानी हेड में वो सेल प्रेजेंट रहे होंगे, तभी जब ये ग्रो किया तो सेल की मदद से मिडिल वाला पोर्शन बना लिया, क्योंकि उस सेल के अंदर इंफॉर्मेशन थी कि मिडिल वाला पार्ट कैसे बनेगा।
और टेल बना लिया, तो उसके अंदर ये इन्फॉर्मेशन रही होगी कि टेल कैसे बनेगा। तो यही बात कही जा रही है कि Regeneration जो होता है वो काम किसका होता है, स्पेशलाइज्ड सेल का। ये सेल क्या करते हैं, प्रोलिफरेट करते हैं, यानी अपने अमाउंट को इंक्रीज करते हैं। मान लो एक दो सेल था तो उससे दो से चार हो गया, चार से आठ, इस तरह से ढेर सारे होते गए और लार्ज नंबर ऑफ सेल उन्होंने बना लिया। अब ये जो सेल का पूरा मास और ये ढेर सारे जो सेल बने प्रोलिफरेट करके, तो ये क्या करेंगे, undergo changes to become various cell type and tissues. यानी ये जो स्पेशलाइज्ड सेल है, पहले तो ये प्रोलिफरेट करेगा, अपनी ही कॉपी बनाएगा, ठीक है, ढेर सारी कॉपी बना लेगा। उसके बाद कुछ सेल क्या होंगे, वो एक स्पेशल टाइप ऑफ सेल में कन्वर्ट हो जाएंगे। दूसरा ग्रुप होगा जो अलग टाइप ऑफ सेल में कन्वर्ट हो जाएगा। इसका मतलब इस ऑर्गेनिज्म में जितने टाइप के सेल्स हैं, ये जो स्पेशलाइज्ड सेल है उसमें कन्वर्ट हो जाएंगे, ठीक है। जैसे मान लो कुछ स्पेशलाइज्ड सेल होंगे जो कि आपके बोन सेल बन जाएंगे, कुछ ऐसे होंगे जो मसल सेल्स बन जाएंगे, कुछ ऐसे होंगे जो रेड ब्लड सेल बन जाएंगे, ठीक है। तो यही प्राइमरी सेल कौन से होंगे, यही स्पेशलाइज्ड सेल जो कि पहले ढेर सारे हो जाएंगे, प्रोलिफरेट कर जाएंगे, फिर वहीं से वो सेल कन्वर्ट होके चेंज होके अलग-अलग टाइप के सेल बन जाएंगे और फिर उस सेल से अलग-अलग टाइप के टिश्यूज बन जाएंगे। अब ये जो चेंजेस होगा वो एक ऑर्गेनाइज सीक्वेंस में होगा, जिसे हम डेवलपमेंट कहते हैं। यानी जैसे ये हेड वाला पोर्शन है, ये डेवलप होके बाकी का पोर्शन बना लेगा, तो एक ऑर्गेनाइज सीक्वेंस में होगा। हेड से ग्रो होगा तो क्या होगा, मिडिल वाला पोर्शन बीच में आएगा और नीचे टेल वाला आएगा। ऐसा नहीं कि सेल के पास ये तो इन्फॉर्मेशन है कि भाई मिडिल वाला पोर्शन बनाना है और टेल वाला पोर्शन बनाना है, अब उसने टेल बीच में लगा दी और नीचे मिडिल पोर्शन लगा दिया, तो ऐसा नहीं होगा। सेल के पास ये भी इंफॉर्मेशन होगी कौन सी चीज़ कहाँ लगेगी। अब यहाँ पर एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वो ये कि regeneration is not same as reproduction. यानी आपका जो Regeneration है और रिप्रोडक्शन है, ये दोनों सेम चीज़ नहीं है। क्यों सेम नहीं है? Since most organism would not normally depend on being cut up to able to reproduce. यानी यहां पर जो ऑर्गेनिज्म है वो इस बात पे डिपेंडेंट है कि कोई इनको कट करे, अगर कट नहीं करेगा तो रिप्रोड्यूस नहीं करेंगे। तो एक तो एक्सप्लेनेशन ये हो गया कि Regeneration और रिप्रोडक्शन एक चीज नहीं है, सेम नहीं है, क्योंकि यहां पर ऑर्गेनिज्म अपनी मर्जी से रिप्रोड्यूस नहीं कर रहा है, और ऐसा भी नहीं कि रिप्रोड्यूस करेगा ही करेगा एक पर्टिकुलर टाइम के बाद। ये डिपेंड करेगा कि वो कट हो रहा है कि नहीं। अगर वो कट हो जाएगा कई पीसेस में तभी वो रिप्रोडक्शन हो पाएगा। दूसरी बात, हर ऑर्गेनिज्म के अंदर ऐसा नहीं होता कि हर पीस से पूरा इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म बन जाए। जैसे हम लिजार्ड की बात करें तो वहां पर अगर उसकी टेल कट जाए तो टेल ग्रो हो जाएगी, तो इसे हम क्या कहेंगे, Regeneration हो गया, यानी टेल ग्रो कर गई। लेकिन उस टेल से पूरा एक लिजार्ड नहीं बनेगी, नहीं। Regeneration सिर्फ मेन बॉडी में होगा कि टेल चली गई तो टेल आ जाएगी। अब टेल से पूरा बॉडी नहीं बनेगी, जैसा कि प्लानेरिया में है कि यहां से टेल से बॉडी बन जा रही है। तो लिजार्ड वाले केस के अंदर Regeneration तो हुआ लेकिन रिप्रोडक्शन नहीं हुआ। रिप्रोडक्शन तब होता जब एक लिजार्ड से दो लिजार्ड बन जाती।
यानी टेल वाला हिस्सा ग्रो कर भी एक कंप्लीट लिजार्ड बना लेता। इसीलिए Regeneration और रिप्रोडक्शन को सेम नहीं कहा गया है, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि Regeneration हुआ हो लेकिन रिप्रोडक्शन ना हुआ हो। अब एक और मोड हम डिस्कस कर लेते हैं 8.2.4 Budding. Organism जैसे हाइड्रा की बात करें, इनके पास क्या होते हैं, रीजनरेटिव सेल्स, जिसको अभी हमने देखा था स्पेशलाइज सेल। तो स्पेशलाइज सेल कह सकते हो या रीजनरेटिव सेल कह सकते हो, यानी जिनके अंदर ये पावर हो कि वो रीजनरेट कर सके, खोए हुए हिस्से को फिर से बना सके। तो हाइड्रा की अगर बात करें तो ये क्या करते हैं, रीजनरेटिव सेल का इस्तेमाल करते हैं रिप्रोडक्शन के लिए in the process of budding. इनके अंदर Budding होती है। कैसे होती है? देखो हाइड्रा के अंदर क्या होता है, एक बड डेवलप होता है as an outgrowth due to the repeated cell division at one site. यहां पर हाइड्रा का डायग्राम आपको दिया हुआ है। किसी एक जगह पे, जैसे मान लेते हैं यहां पर क्या होगा, सेल डिवाइड होना शुरू हो जाएंगे। अब सेल डिवाइड हो गए तो उनको जगह चाहिए, अंदर तो पहले ही से सब सेल प्रेजेंट है, तो ये बाहर की तरफ ये सेल ग्रो होने लगेंगे और इस तरह से एक ग्रोथ सी हमको देखने को मिलेगी। तो ये जो छोटा सा बना है इसी को हम बड कहते हैं। फिर ये ग्रो होते हुए एक कंप्लीट पूरा एक हाइड्रा बन जाएगा और उसके बाद ये यहाँ से अलग होके एक इंडिविजुअल अलग ऑर्गेनिज्म बन जाएगा। तो यही चीज़ लिखा हुआ है, किसी एक साइड पे सेल डिवीजन हो जाएगा और फिर वो बाहर की तरफ ग्रो कर जाएंगे। ये जो बड है फिर डेवलप हो जाएंगे छोटे इंडिविजुअल में, यानी बड़े हाइड्रा से एक छोटा हाइड्रा बन जाएगा। और जब ये पूरी तरह से मैच्योर हो जाएंगे तो डिटैच हो जाएंगे अपनी पेरेंट की बॉडी से, यानी अलग हो जाएंगे और एक न्यू इंडिपेंडेंट इंडिविजुअल बन जाएंगे। ठीक है, इसके डायग्राम में आप ये याद रख लेना, ये जो हेयर टाइप का बना हुआ है इसे टेंटेकल्स कहते हैं। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। और वीडियोस अगर आपको देखनी है तो प्लेलिस्ट विजिट करके देख सकते हो, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए, अच्छी लगी हो तो लाइक करिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिए। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। Thank you.